नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका Hindi Knowledge show में। तो दोस्तों, आप सभी लोग जानते हैं कि भारत की एक ऐसी मिसाइल है जिसका सबको बेसब्री से इंतजार है, जिसका नाम है Agni-6 missile. इंतजार इसलिए है क्योंकि जिस दिन ये मिसाइल बनकर तैयार हो जाएगी उस दिन भारत दस हजार किलोमीटर का बैरियर तोड़कर दुनिया के एक बहुत ही स्पेशल क्लब में शामिल हो जाएगा। जी हाँ, दुनिया में कुछ ही ऐसे देश हैं जिनके पास दस हजार किलोमीटर से ज्यादा रेंज की मिसाइलें मौजूद हैं। जैसे ही भारत Agni-6 बना लेगा, हम भी इस क्लब में शामिल हो जाएंगे और दुनिया में हमें एक बड़े सैन्य सुपर पावर के तौर पर जाना जाएगा। लेकिन आज हम Agni-6 के बारे में बात क्यों कर रहे हैं? क्योंकि इसको लेकर माहौल बनना शुरू हो चुका है। पिछले तीन महीनों से लगातार Agni-6 पर कुछ ना कुछ Update आ रही है। आज एक बार फिर से Agni-6 पर बड़ी खबर आई है। दरअसल बताया गया है कि Agni-6 को लेकर जो टेस्टिंग डेट है वो लगभग तय हो चुकी है। आने वाले दो सालों के अंदर यानी दो हज़ार चौबीस के अंत में या पच्चीस की शुरुआत में इसका पहला परीक्षण किया जाएगा। इतना ही नहीं, बहुत सारी रिपोर्ट ऐसी भी आई है जिसमें बताया गया है कि जो Agni-6 missile है इसकी बहुत सारी टेक्नोलॉजी को बनाकर रेडी कर लिया गया है। इतना ही नहीं, उनका डेमोन्स्ट्रेशन भी कर लिया गया है। उदाहरण के लिए ये बताया गया है कि जो Agni-6 है वो मर्फ कैपेबिलिटी के साथ आएगी, तो उसमें जो लगने वाली मर्फ कैपेबिलिटी है, जो टेक्नोलॉजी है, उसे हमने प्राइम मिसाइल के साथ ऑलरेडी टेस्ट कर लिया है। अब इसका एक बहुत बड़ा फायदा है। फायदा ये कि अगर आप किसी ऐसे उपकरण को मिसाइल में लगा रहे हैं ना जिसे पहले ना तो यूज किया गया हो, ना ही आपको उसके बारे में खास जानकारी हो, ना ही आपने उसकी टेस्टिंग करी हो, तो ऐसे में मिसाइल फेलियर के चांस ज्यादा रहते हैं। लेकिन अगर आपने सारे उपकरण और टेक्नोलॉजी ऐसी लगाई है जिनके बारे में आपको पहले से पता है, आपने उनकी टेस्टिंग अच्छे से कर रखी है, तो ऐसे में मिसाइल का पहला टेस्ट ही काफी हद तक सक्सेसफुल हो जाता है। ऐसे में आपको अगर उसे सेना में शामिल जल्द से जल्द करना है ना, तो ज्यादा टेस्टिंग की जरूरत नहीं पड़ती। चार पांच टेस्ट करने होते हैं, उसके बाद आप उसे बड़ी आसानी से सेना में शामिल कर सकते हैं। हालांकि आपका सवाल होगा कि क्या इसको लेकर कोई ऑफिशियल Update भी आई है, तो देखिए, आखिरी बार इस पर जो ऑफिशियल खबर हमें दो हज़ार तेरह में मिली थी, उस समय Agni-5 तैयार हुई थी और जो डीआरडीओ के चीफ थे उस समय के, उन्होंने कहा था कि फाइव के बाद हम Agni-6 भी बनाएंगे। लेकिन उसके बाद उस पर काफी हल्ला कटा। क्यों? क्योंकि पश्चिमी देश और उनकी मीडिया ये कहने लगी कि भारत को Agni-6 की जरूरत क्या है, क्योंकि जो भारत ने Agni-5 बना ली है उसकी रेंज में पूरा चीन आता है, पूरा पाकिस्तान आता है, यहाँ तक कि आधा यूरोप भी आता है। ऐसे में भारत Agni-6 क्यों बनाना चाहता है? क्योंकि Agni-6 की रेंज में चीन, पाकिस्तान तो छोड़ो, पूरा यूरोप आएगा, बल्कि कहीं ना कहीं ये अमेरिका तक भी वार करेगी। ऐसे में भारत ऐसी मिसाइलें बनाकर अमेरिका और यूरोप को थ्रेट क्यों दे रहा है?
इसीलिए तब से भारत सरकार की यह पॉलिसी रही है कि ऑफिशियल तौर पर हम Agni-6 के बारे में कुछ भी बात नहीं करते हैं। लेकिन सूत्रों के हवाले से पिछले 6-7 महीनों से इस पर काफी खबर आ रही है, यानी कि भारत एक तरीके से माहौल तैयार कर रहा है पहले ही, क्योंकि अगर हम अचानक से परीक्षण कर देंगे तो इतनी खतरनाक मिसाइल देखकर पूरी दुनिया को सदमा लगेगा। इसीलिए भारत दुनिया को तैयार कर रहा है। लेकिन बात जो भी हो, फिलहाल मैं तो Agni-6 को लेकर बहुत ही ज्यादा एक्साइटेड हूं, क्योंकि मेरी one of the most favourite missile है Agni-6। हालांकि आपका इस पर क्या मानना है कमेंट करके जरूर बताएगा। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। Thank you very much for watching video.